तो बच्चों, आज हम लोग electric potential और पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में कुछ चर्चा करेंगे। और इसी क्रम में सबसे पहले आइए हम बात करते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में। इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है? तो कोई भी चार्ज पार्टिकल के चारों तरफ का वो स्पेस जिसमें कि अगर कोई दूसरा चार्ज पार्टिकल आता है तो वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या फोर्स ऑफ रिपल्सन को अनुभव करता है, फील करता है, उसको हम लोग बोलते हैं electric field. It means that the space around a charge particle within which electric force due to it can be experienced by a test charge is known as electric field of the charge particle. आइए इसको हम और समझने का प्रयास करते हैं। यानी कि इस डिफिनीशन में कही गई बात का जो मतलब निकल करके आ रहा है कि कोई एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज इन्फिनिट पे रखा हुआ है, इन्फिनिटी पे रखा हुआ है, अनंत की परिसीमा पे रखा हुआ है, और, और वहाँ से उस यूनिट पॉजिटिव चार्ज को इस जगह पे लाया जा रहा है, आपके पास लाया जा रहा है। सपोज आप एक इलेक्ट्रिक फील्ड हैं, एक इलेक-, आप एक चार्ज हैं, आप एक पॉजिटिव चार्ज हैं और आपके चारों तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड है, और उस इलेक्ट्रिक फील्ड में इन्फिनिटी से एक पॉजिटिव चार्ज आपके पास लाया जा रहा है। सपोज कि आपके आंखों के जो, जो तृतीय नेत्र है, यह मान के चलिए कि इन्फिनिटी से वह यूनिट पॉजिटिव चार्ज आपके तृतीय नेत्र पे आ रहा है, और उस पॉजिटिव चार्ज जब आपके तृतीय नेत्र पर आ रहा है तो आपका जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, आपका जो ऑरा है, आपका जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, वो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करेगा, उस पॉजिटिव चार्ज को रिपल्सन करेगा, वहां पर रिपेल करेगा, उसको यहाँ पे आने नहीं देगा, उसके अगेंस्ट एक फोर्स लगाएगा। तो वो पॉजिटिव चार्ज क्या करेगा, उसको अगर आपके इस तृतीय नेत्र तक ले जाना है, उस बिंदु तक ले जाना है, तो क्या करना पड़ेगा, तो एक वर्क करना पड़ेगा, और उस इन्फिनिटी से उस पॉजिटिव चार्ज को आपके इलेक्ट्रिक फील्ड के किसी एक बिंदु तक ले आने में किए गए कार्य को ही हम electric potential कहते हैं। इसको डिनोट करते हैं हम लेटर V से। यदि किए गए कार्य को हम लोग W से रिप्रेजेंट करें और उस यूनिट पॉजिटिव चार्ज को हम लोग Q से डिनोट करें तो electric potential की वैल्यू होगी V is equal to W upon Q, और इसका यूनिट होता है, इसका एसआई यूनिट होता है वोल्ट।
Difference.
यहाँ दिए गए एनिमेशन में इसी चीज़ को दिखाया गया है कि कैसे infinity से एक यूनिट charge को एक पॉइंट ए तक लाया जा रहा है।
Potential is the work done in bringing a unit charge from infinity to a point.
तो इन्फिनिटी से किसी point तक चार्ज को लाने में ही किए गए कार्य को हम लोग electric potential कहते हैं।
Thus, if the work done to bring a unit charge from infinity to a point is 1 joule.
तो आशा है आप इस बात को समझ गए होंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, वाटर हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ फ्लो करता है, उसी तरीके से इलेक्ट्रिक चार्ज भी हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ फ्लो करता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक इलेक्ट्रिक सर्किट है और जिसमें कि आ, एक सेल जुड़ा हुआ है। सेल के निगेटिव इलेक्ट्रोड से वहाँ पर चार्ज का हाई पोटेंशियल है, इलेक्ट्रॉन की ज़्यादा मात्रा है और उधर से इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ हो रहा है। और इस तरीके से आप देख रहे हैं कि हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ चार्ज का फ्लो होने से करंट का फ्लो पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल, जो कि हमारा कन्वेंशन के लिए हमने इसको बनाया था, मेजर किया था, उस तरफ इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो हम डिनोट करते हैं। तो चार्ज का फ्लो होता है निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ और इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो होता है पॉजिटिव बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से निगेटिव टर्मिनल की तरफ। तो इसी से पोटेंशियल डिफरेंस का निर्माण होता है, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ चार्ज के फ्लो होने से। तो इसी पोटेंशियल डिफरेंस को हम आगे समझने का यहाँ प्रयास करेंगे कि अगर किसी सपोज की एक इलेक्ट्रिक फील्ड है और उस इलेक्ट्रिक फील्ड में पॉइंट ए पर एक यूनिट चार्ज रखा हुआ है, उस यूनिट चार्ज को हम उस इलेक्ट्रिक फील्ड के अगेंस्ट पॉइंट बी पर ले जा रहे हैं, तो इतना ले जाने में जो किया गया कार्य है वही पोटेंशियल डिफरेंस के रूप में स्टोर हो जाता है। तो आप इसको समझ गए होंगे। तो यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस को हम मेजर कैसे करते हैं, तो पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करने के लिए हम वोल्ट मीटर का यूज करते हैं और इसके लिए फार्मूला हम यूज करते हैं कि V is equal to W upon Q, जो कि मैंने अभी पहले थोड़ी देर पहले आपको यहाँ बताया था। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं एरो के निशान से कि इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन क्या है और रेड एरो से आप देख रहे होंगे कि आप चार्ज को, आप यूनिट या टेस्ट चार्ज है उसको किस डायरेक्शन में आप ले करके जा रहे हैं। तो इस तरीके से पोटेंशियल डिफरेंस और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ये मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गया होगा। तो आइए आइए कुछ उदाहरणों के माध्यम से हम इस कॉन्सेप्ट को और क्लियर करते हैं।
जैसा कि स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है कि एक 20 M J work is to be done in moving a charge of 100 coulomb across two points in an electric circuit. What is the potential difference between these two point? तो यहाँ पर 20 एम जे यानी 20 मिली जूल वर्क किया जा रहा है 100 कूलाम चार्ज को किसी एक इलेक्ट्रिक सर्किट के दो पॉइंट्स के बीच में मूव कराने के लिए। तो इन दोनों पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा? तो बहुत सिंपल सा इसका वो सॉल्यूशन होगा। आप यहाँ पे W फाइंड करेंगे 20 into ten to the power minus three joule के रूप में, क्योंकि ये मिली जूल में दिया गया है तो उसको आप पहले जूल में कन्वर्ट करेंगे। चार्ज दिया गया है 100 कूलाम, तो 100 coulomb charge, 100 micro coulomb charge यहाँ दिया हुआ है, यहाँ माइक्रो छूट गया है, तो उसको आप एक माइक्रो कूलाम में होता है ten to the power minus six coulomb, तो यहाँ पे चार्ज की वैल्यू आ जाएगी आपकी hundred into ten to the power minus six coulomb, और यहाँ फार्मूला आप लगाएंगे V is equal to W upon Q, तो इस तरीके से सॉल्व करने पर आपको मिलती है वैल्यू 200 वोल्ट। आइए दूसरे एग्जाम्पल में हम देखते हैं, how much work is to be done in moving a charge of 5 coulomb from a point of point at 12 volt at a point to 16 volt. तो यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पर स्पष्ट रूप से दे दिया गया है कि आपको 12 वोल्ट पोटेंशियल से 16 वोल्ट पोटेंशियल की तरफ आपको चार्ज को ले जाना है। तो यहाँ पर लो पोटेंशियल से हाई पोटेंशियल की तरफ ले जाना है हमको। तो यहाँ पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, तो V two minus V one से हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये आएगा हमको 4 वोल्ट। और वर्क क्या होगा, तो वर्क होगा V into Q, तो ये आ जाएगी वैल्यू 20 जूल। तो इस तरीके से देखते हैं कि इसके ऊपर बहुत ही सिंपल क्वेश्चंस आते हैं और एग्जाम में अक्सर ये पूछे जाते हैं। तो आशा है आप इन चीज़ों को समझ करके इनका अभ्यास करेंगे और इसमें एक्सपर्ट बन करके निकलेंगे।